हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, जैसे कि आप सभी को थंबनेल से ही पता चल गया होगा क्या होने वाला है। हम लोग physics honours और फिजिक्स सब्सिडरी का अभी क्वेश्चन बैंक सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें जो दोनों में टॉपिक है उसको मैं उठा रही हूँ और आप लोगों को सामने उसका एक्सप्लेनेशन दे रही हूँ। जैसे हम लोग फर्स्ट एक वीडियो में सीखे थे माइकलसन मोर्ले एक्सपेरिमेंट का डेरिवेशन कैसे करते हैं। आप लोगों के एग्जाम में 99% चांसेज है कि माइकलसन मोर्ले एक्सपेरिमेंट का डेरिवेशन आएगा। एक वीडियो जो देखे थे उसमें कुछ डिराइव ही करने वाला था, शायद energy mass E equal to M, कौन सा फार्मूला था, E equal to M upon root under one minus V square upon C square, उसको डिराइव करना था। तो हम लोग physics का दो वीडियो कर चुके हैं, जो ये दोनों प्रूफ physics honours और फिजिक्स सब्सिडरी के हर एक एग्जाम में लगभग आता ही रहता है। उसी सिलसिले में आज ये हम लोगों का तीसरा वीडियो होने वाला है, जिसमें से हम लोग Fourier theorem के बारे में पढ़ेंगे। Fourier theorem से हमेशा एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में आ ही जाता है, ओके। और एक क्वेश्चन का मार्क्स लगभग 10 से 15 नंबर रहता है, तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझना है, इसका फुल डेरिवेशन हम लोग करेंगे, ओके। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। देखिए, मैं अभी जितना भी वीडियोज़ डाल रही हूँ ना, वो सिर्फ और सिर्फ सेशन 2020 से 2023 वालों के लिए नहीं, 2020 से 2023, 2021 से 2024, 2022 से 2025, कोई भी स्टूडेंट जो पार्ट वन में एग्जाम देंगे, अगर बिहार यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये सभी क्वेश्चन है। चलिए, हम लोगों का Fourier theorem है। देखिए, इसको पूछने का और भी तरीका हो सकता है, ओके। Fourier theorem का एप्लीकेशन लिखिए, या फिर theorem, theorem sorry Fourier formula होता क्या है, बहुत ही तरीके से इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम लोगों को समझना होगा ये Fourier theorem क्या होता है, उसके बाद हम लोग बाकी बातें बाद में समझेंगे। तो Fourier theorem हम लोगों का क्या कहता है, Fourier theorem states that any complex periodic function f omega t can be expressed as a sum of sine and cosine in the form given by this. तो देखिए, अभी ज़्यादा दिमाग पे जोर मत दीजिए, बस अभी अपने दिमाग में इतना ही बोलिए, ओके। अपने दिमाग में, दिमाग के अंदर खुद से बोलिए, Fourier theorem वो होता है जिसको हम लोग लिख सकते हैं समेशन के फॉर्म में, ओके, ऐड करके लिख सकते हैं किसी भी दो सीरीज को, साइन और कॉस, ओके। साइन और कॉस दो सीरीज को ऐड करके जो लिखते हैं ना, उसी को हम लोग Fourier theorem कहते हैं। थोड़ा सा समझ में आ गया होगा अभी Fourier theorem क्या कहता है। Fourier theorem states that any complex periodic function, complex periodic function मतलब कॉम्प्लेक्स मतलब एफ ओमेगा टी वाला फंक्शन होगा, ओके। कोई f omega t can be written as the sum of the sine and cosine in the form given by. किस प्रकार से सम करके लिखेंगे ये मैं आप लोगों को समझाती हूँ, जस्ट वेट एंड वॉच।
तो देखिए हम लोग कुछ इस टाइप से लिखेंगे। देखिए ये क्या है, हम लोग का कॉम्प्लेक्स पीरियोडिक फंक्शन है। इसको हम लोग किस प्रकार से लिख सकते हैं, इसको हम लोगों को Fourier के अकॉर्डिंग हम लोग लिख सकते हैं summation of sine and cosine. तो हम लोग लिखेंगे पहले A naught plus A one cos omega t, फिर A two cos two omega t, फिर A three cos three omega t. मतलब यहाँ पे जो दे रहे हैं वही कॉस के साथ आ रहा है। उसके बाद हम लोग कॉस वाला सारा टर्म लिख लेंगे, फिर हम लोग साइन वाला लिखेंगे जो कि हम लोग लिखेंगे plus B one sine omega t, फिर B two sine omega t, फिर बी थ्री मतलब साइन टू ओमेगा टी और फिर B three sine three omega t, इस टाइप से लिखेंगे। तो इसको जनरल जो रिप्रेजेंटेशन है, जनरल कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको इस टाइप से करते हैं। ए नॉट को बाहर ले लेंगे सिंपल, और ए वन जो यहाँ ए वन है, ए टू है, ए थ्री, तो उसको सीधा ए एन लिख देंगे और एन वन से लेके इन्फिनिटी तक लिख देंगे। ओके, और ये हम लोग का क्या है, cos n omega t. Okay, और प्लस क्या हो जाएगा, एन इक्वल टू वन से infinity B n sine n omega t. तो आप लोगों को ये याद रहना चाहिए अच्छे तरीके से। ओके, ये वाला नहीं भी याद रहेगा तो ये तो खुद इसको देख के भी इसको एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। तो सबसे पहले एक बार अपने दिमाग में बोलिए Fourier theorem क्या होता है। तो any complex periodic function states that's if the series, okay, Fourier theorem states that any complex periodic function f omega t can be written as the sum of sine and cosine in the form given by. Okay, तो एक बार मतलब कि कोशिश कीजिए वीडियो लेक्चर चलने के दौरान ही आप लोगों को याद हो जाए, एक्स्ट्रा टाइम याद करने के लिए नहीं देना पड़े, इसलिए मैं आप लोगों को याद करवाने की कोशिश कर रही हूँ। और इसको लिखते कैसे हैं, एफ ओमेगा टी जो है वो लिखते हैं A naught plus summation of n equal to one से infinity A n cos n omega t plus summation of n equal to one से इन्फिनिटी और B n sine n omega t, इस तरह से लिखते हैं और इसको इक्वेशन वन मान लेंगे। चलिए अब देखिए, the expansion of the function f omega t in the above form is known as Fourier series. जो हम लोग एक्सपेंशन लिखे हैं ना, okay, the expansion, the expansion of the function f omega t in the above form is known as Fourier series, where ये जो आप लोगों का जहाँ पे ये ए नॉट है, ए एन है, बी एन है, वो क्या है, where A naught, A n, B n are known as Fourier coefficient. तो कोई आप लोगों से देखिए एग्जाम में ये भी पूछा गया हुआ है कि इतना बार Fourier कोफिशिएंट का जो फॉर्मूला है उसको डिराइव करें। ओके, मतलब ए नॉट का क्या फॉर्मूला होगा, ए एन का क्या फॉर्मूला होगा, बी एन का क्या फॉर्मूला होगा, उसको डिराइव करना होता है। तो ये आप लोगों का इक्वेशन है। ओके, ये पूरे जो सीरीज है उसको हम लोग Fourier series बोलेंगे, और ये जो A naught, A n, B n है इसको हम लोग Fourier कोफिशिएंट बोलेंगे। अब हम लोग क्या देखेंगे, अब हम लोग देखेंगे ये ए नॉट, देखिए जब हम लोगों को Fourier फार्मूला लिखना है तो हम लोगों को पता होना चाहिए ए नॉट क्या होता है, ए एन क्या होता है, बी एन क्या होता है। चलिए अब हम लोग ये सभी बारे में निकालते हैं और समझते हैं कैसे क्या करना है। चलिए देखिए, अब हम लोग समझेंगे evaluation of constant A naught. तो अब हम लोगों को ए नॉट निकालना है। ओके, तो देखिए हम लोगों का क्या है, सीरीज हम लोग का था एफ ओमेगा टी था। ओके, और यहाँ पे था ए नॉट था, और यहाँ A N cos n, n omega t था, और नीचे क्या था B N sine n omega t. Okay, तो अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को इंटीग्रेट कर देना है जीरो से लेकर टी तक। ओके, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आप लोग का, ये जो सीरीज है इसको रहने दीजिए और इसको आप लोगों को इंटीग्रेट कर देना है कहाँ से कहाँ तक, जीरो से टी टाइम पीरियड तक। ओके, तो चलिए हम लोग इसको जीरो से टी तक इंटीग्रेट करेंगे। मैं आप लोगों को इंटीग्रेशन खुद से करती हूँ, वहाँ से दिखाऊंगी तो उतना अच्छे से समझ में नहीं आएगा। ओके, रुक जाइए, चलिए ऐसे ही समझ लीजिए। हम लोग का क्या है, इंटीग्रेशन करना है उसको जीरो से लेकर टी तक। तो हम लोग का यहाँ पे एफ ओमेगा टी था, जीरो से टी तक किए, इसको यहाँ पे ए नॉट था। ओके, तो ये भी जीरो से टी तक करेंगे और इसको भी जीरो से टी तक करेंगे और इसको भी जीरो से टी तक करेंगे। ओके, तो ये हम लोग का जैसे कि तैसे रहेगा। और ए not D T का इंटीग्रेशन जीरो से टी तक क्या हो जाएगा, डी टी का इंटीग्रेशन टी हो जाएगा और लिमिट जीरो से टी है। और यहाँ पे क्या होगा, summation of n equal to one से इन्फिनिटी। ओके, और यहाँ पे आएगा ए नॉट, और देखिए कॉस एन ओमेगा टी का, okay, cos n omega t या फिर साइन एन ओमेगा टी, अगर जीरो से टी तक उसको इंटीग्रेट करते हैं तो उसका वैल्यू जो है वो हमेशा जीरो ही आता है। ये प्री डिटर्मिनेंट वैल्यू है, मतलब कि ये पहले से ही सभी को पता है। ओके, ये जो हम लोग कॉस एन ओमेगा टी का अगर जीरो से टी टाइम पीरियड तक उसको अगर हम लोग इंटीग्रेट करते हैं तो वो हम लोगों का जीरो आता है। ओके, आप लोग अगर मैथमेटिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट रहे होंगे ऐसे इंटर में तो आप लोग मैथमेटिक्स तो लिए ही होंगे, अगर physics honours के स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो। ओके, और physics सब्सिडरी वाले भी तो वो इंटर में मैथमेटिक्स ही होगा। ओके, तो आप लोग को ये पता होगा अच्छे से cos n omega t zero से लेकर टी तक करते हैं तो उसका इंटीग्रेशन का वैल्यू जीरो आता है। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, जीरो लिख देना है। ओके, अगर नहीं भी पता है तो टेंशन लेने की क्या बात है। मान लीजिए अभी मैं बता रही हूँ तो मान लीजिए हाँ कॉस एन ओमेगा टी का जीरो से लेकर टाइम पीरियड टी तक उसका इंटीग्रेशन जीरो होता है, बस ये सभी को रख देना है। तो हम लोगों को यहाँ से क्या निकल के आएगा, F omega t equal to A naught t, ये दोनों जीरो ही रहेगा। और यहाँ से ए नॉट का जो वैल्यू निकल के आएगा ए नॉट का वो वन बाई टी और ये वैल्यू आ जाएगा, और इसको मान लेंगे हम लोग इक्वेशन टू। तो समझ में आ गया हम लोग ए नॉट जो कांस्टेंट था उसको कैसे निकाले। सबसे पहले तो हम लोग ये समझे Fourier theorem आखिर होता है क्या है। तो Fourier theorem क्या होता है, any complex periodic function state any complex periodic function is written as the summation of sine and cosine function in the given form. Okay, और उसका फॉर्म क्या था, F omega t equal to A naught plus, उसके बाद summation of n equal to one से इन्फिनिटी था ए नॉट, और क्या था पहले था हम लोगों का कॉस वाला कॉस एन ओमेगा टी, फिर प्लस बी एन और एन इक्वल टू वन से इन्फिनिटी था, फिर साइन एन ओमेगा टी था। और ये जो एक्सपेंशन है इसको हम लोग Fourier Series बोलते हैं, और उसमें जो कोफिशिएंट है ए नॉट है ए एन बी एन उसको Fourier कोफिशिएंट बोलते हैं और उसको Fourier Series बोलते हैं, जो एक्सपेंशन था। उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, उसके बाद हम लोगों को कांस्टेंट जो टर्म है A naught A N B N उसको निकालना है। तो हम लोग ए नॉट को निकाल चुके हैं, अब हम लोग ए एन निकालेंगे और बी एन निकालेंगे। देखिए मैं कितना जल्दी जल्दी आप लोगों को सारे कुछ बता दी। देखिए जो भी इम्पोर्टेंट है एग्जाम में आने की 99% चांसेस है, उसी का मैं कोशिश करती हूँ वीडियोज बनाने का। ओके, तो अभी जो जो दो वीडियो हो चुका है आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख के देख लीजिएगा और दोनों वीडियोज को अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। इसके बाद मैं कोशिश करूँगी केपलर पे वीडियो लाऊँ, Kepler laws of planetary motion, उसको भी एग्जाम में आने की बहुत ही चांसेस है। उसके बाद हम लोग बाकी टॉपिक भी धीरे धीरे करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट होगा। चलिए अब हम लोगों को निकालना है ए एन। तो अब हम लोग का जो इक्वेशन वन था उसमें क्या करेंगे, कॉस एम ओमेगा टी से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर उसको जीरो से लेकर टी टाइम लिमिट तक उसको इंटीग्रेट कर देंगे। Okay, multiplying both side by equation one by cos ome ome m omega t. Okay, देखिए ए नॉट निकालने के लिए तो हम लोग शांति से जीरो से लेकर टी तक इंटीग्रेट कर दिए हैं, लेकिन ए एन निकालने के लिए हम लोग को पहले कॉस एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई करना है, फिर हम लोग उसको निकालेंगे। चलिए यहाँ हम लोग क्या किए, हम लोग कॉस एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर दिए, कॉस एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर दिए, और यहाँ भी हम लोग कॉस एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर दिए। Okay, cos m omega t, cos m omega t और cos m omega t. चलिए ये सारे कुछ हम लोग कर लिए। ओके, जीरो से लेकर टी तक हम लोग को इंटीग्रेट करना है, कॉस एम ओमेगा टी से इसको मल्टीप्लाई किए, कुछ नहीं किए, जो हम लोग का जनरल इक्वेशन था fourier का उसी में हम लोग बस मल्टीप्लाई किए। अब क्या करेंगे हम लोग, अब देखिए मैं कुछ आप लोगों को बात बता देती हूँ जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर हम लोग का cos m omega t zero से लेकर टी तक उसको इंटीग्रेट करते हैं तो उसका वैल्यू जीरो आता है, और sine m omega t into cos omega t अगर जीरो से टी तक इंटीग्रेट करते हैं तो इसका वैल्यू भी जीरो आता है, और साइन और कॉस एन ओमेगा टी और कॉस एम ओमेगा टी अगर दोनों के दोनों सेम हो जाएगा, मतलब, मतलब अगर एन और एम आपस में बराबर है तो यहाँ भी एन ओमेगा टी यहाँ भी एन ओमेगा टी, मतलब cos square n omega t और cos square n omega t का जो, जो आंसर आता है इंटीग्रेशन करने पे वो टी बाई टू आता है। अगर ये दोनों आपस में बराबर नहीं है तो उसका आंसर जीरो आता है। तो ये आप लोग इक्वेशन फोर, इसको इक्वेशन फाइव और इसको इक्वेशन सिक्स मान लीजिए। ये सभी वैल्यू जो है वो आप लोग को पहले से पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो अभी याद कर लीजिए, ऐसा ऐसा होता है। ओके, क्योंकि अगर एग्जाम में ये सभी का डेरिवेशन करते जाइएगा तो बहुत टाइम लगेगा और बहुत लेंदी भी हो जाएगा। और हाँ, इसका जो डेरिवेशन होता है इसमें ये सभी वैल्यू को सीधा यूज किया जाता है, ऐसा नहीं है कि इसको हाँ फिर से डिराइव किया जाता है। ओके, तो हम लोग ये फोर फाइव सिक्स का इक्वेशन का यूज करेंगे। ये तीनों वैल्यू हम लोग क्यों बताया है, इसका वैल्यू ये होता है, इसका वैल्यू ये होता है, इसका वैल्यू ये होता है, क्योंकि ये इसमें है ये सभी वैल्यू। तो अब हम लोग को ये सभी वैल्यू इस इक्वेशन थ्री में रख देना है। ओके, तो using four five and six we get, और हम लोग सारा वैल्यू रख देंगे तो यहाँ से हम लोग का क्या आ जाएगा, यहाँ से हम लोग का ए एन आ जाएगा। देखिए आप लोग अगर समझने की कोशिश कीजिएगा तो फिर आप लोगों को physics इजी लगने लगेगा। जैसे मुझे इंस्टा पे भी एक मैसेज आया था, physicshonours का क्वेश्चन जो है वो याद नहीं होता है, क्या करें। तो देखिए याद तो करना ही नहीं है, बस हम लोग आप लोग यहाँ fourier theorem पढ़ रहे हैं ना। ओके, तो fourier theorem क्या होता है, बस दो लाइन का स्टेटमेंट है जो कि आप लोग समझ लिए कि summation of sine and cosine series का सम होता है। ओके, उसको कॉम्प्लेक्स पीरियोडिक फंक्शन को कुछ इस टाइप से लिखते हैं तो, और फिर उसमें एक fourier series किसको बोलते हैं, fourier कोफिशिएंट किसको बोलते हैं, ये समझ गए आप लोग। ओके, दो मिनट का तो बात था, फिर समझ गए। फिर हम लोग कोफिशिएंट निकाल रहे हैं तो जो भी हम लोग का इक्वेशन था बस उसको इंटीग्रेट तो ही कर रहा है, और इंटीग्रेशन करना आप लोग के लिए जो साइंस के स्टूडेंट है उन लोग के लिए इंटीग्रेशन बहुत ही ईजी होता है, इतना क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए रहते हैं क्लास ट्वेल्थ में ही, तो उन लोगों को उतना कुछ हार्ड नहीं लगता है। रटने वाला चीज़ रहता है ना, उसमें थोड़ा सा बोरिंग लगता है। ये सभी आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से मज़ा आ रहा होगा। तो इस तरीके से हम लोग जो कांस्टेंट ए नॉट है, ओके, जो Fourier कोफिशिएंट ए नॉट और ए एन निकाल चुके हैं। अब हम लोगों की बारी है बी एन निकालने की, तो चलिए हम लोग बी एन निकालते हैं अब। और हाँ, आप लोग जो अभी मैं आप लोगों को बता रही हूँ तो आप लोग अच्छे तरीके से एक तरीके से एक जगह पे Fourier theorem लिख लीजिए, उसका एक्सपेंशन लिख लीजिए, फिर उसका कांस्टेंट कैसे निकालते हैं ये सभी लिख लीजिए, ताकि आप लोग के लिए अच्छा होगा। और ये physics honours हो या फिजिक्स सब्सिडरी, दोनों में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, ओके, रिपीटेड है। तो देखिए उसके बाद क्या करना है, multiplying both side by equation one by. अब हम लोगों को बी एन निकालने के लिए देखिए, जैसे ए नॉट निकाले तो उसके लिए हम लोगों को कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ जीरो से लेकर टी तक इंटीग्रेट कर देना था। लेकिन जब हम लोग ए एन निकाल रहे हैं तो यही थोड़ी छोटा छोटा बात है जो आप लोगों को याद रहना चाहिए, अगर ये याद रहेगा तो आप लोग खुद से डिराइव कर सकते हैं। और जब हम लोग को ए नॉट निकालना था तो हम लोग क्या किए थे, कॉस एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर दिए थे दोनों साइड। लेकिन अब हम लोग को बी एन निकालना है, तो जो बी एन कोफिशिएंट निकालना है, मैंने वीडियो चालू किया था, हाँ सही है। तो बी एन जो हम लोग को निकालना है ना, इसमें हम लोग साइन एम ओमेगा टी से क्या करेंगे, साइन एम ओमेगा टी से इन दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हम लोग जब दोनों तरफ साइन एम ओमेगा टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग को कुछ इस टाइप से वैल्यू आएगा। फिर उसी तरीके से हम लोग का साइन एम ओमेगा टी का वैल्यू जीरो होता है, cos n omega t sine m omega t का वैल्यू जीरो होता है। और अगर ये दोनों एन एम बराबर है तो टी बाई एन टू आएगा, अगर बराबर नहीं है तो हम लोग का जीरो आएगा। तो हम लोग इक्वेशन नाइन टेन एंड इलेवन का यूज करेंगे और हम लोग बी एन आराम से शांति से निकल जाएगा और बी एन का वैल्यू आ जाएगा टू बाई टी जीरो से T f omega t sine m omega t. तो चलिए इस तरीके से हम लोग क्या क्या निकाल लिए, इस तरीके से हम लोग निकाल लिए, ए नॉट निकाल लिए, ए एन निकाल लिए, बी एन निकाल लिए। अब क्या करेंगे, जो मैं Fourier फार्मूला बताई थी पहले, तो उसमें जो ए, ए नॉट है और ए एन है बी एन है, तो उसके जगह पे इक्वेशन में डाल देंगे, ओके। तो हम लोग का ये एक्सपेंशन था, Fourier फार्मूला यही था। तो हम लोग क्या करेंगे, ए नॉट जो निकाले हैं इक्वेशन थ्री में ये, ए एन जो निकाले इक्वेशन सेवन में ये, और बी एन जो निकाले उसको इक्वेशन ट्वेल्व में ये। अब हम लोग ये तीनों को रख देंगे, किसमें रख देंगे, जो इक्वेशन वन है उसमें। तो हम लोग का एफ ओमेगा टी क्या आ जाएगा, जीरो से T f omega t plus summation of n equal to one से इन्फिनिटी। मतलब जो भी है यहाँ पे ए एन का वैल्यू रख दिए, यहाँ पे बी एन का वैल्यू रख दिए, जो भी निकाले हैं सभी के सभी वैल्यूज हम लोग रख दिए हैं। तो हम लोगों का ये जो है इसका फाइनल आंसर आ गया है। चलिए ये Fourier theorem आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया। Fourier फार्मूला क्या है, यही है। अब हम लोग का इसका एक एप्लीकेशन भी एग्जाम में पूछता है, तो इसका एक एप्लीकेशन है स्क्वायर वेव है और एक ट्रायंगुलर वेव है। तो उसमें हम लोग स्क्वायर वेव में कैसे निकालते हैं ये Fourier फार्मूला का यूज करके, और ट्रायंगुलर वेव में कैसे निकालते हैं। अभी तक एग्जाम में जो भी पूछा गया वह स्क्वायर वेव से पूछा गया हुआ है, ट्रायंगुलर से एक भी नहीं पूछा गया, इसलिए मैं आप लोगों को अभी स्क्वायर वेव का प्रूफ करके दिखाऊंगी, ओके। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, वीडियो का लेंथ बड़ा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप लोग का ऐसे भी एग्जामिनेशन नज़दीक है, कुछ दिनों में आप लोगों का एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग फालतू का टाइम वेस्ट नहीं कर सकते हैं।
चलिए अब हम लोग क्या समझेंगे, Fourier एनालिसिस ऑफ रेक्टेंगुलर और स्क्वायर वेव। ओके, एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, Fourier analysis of rectangular wave या फिर Fourier analysis of square wave. तो आप लोगों को देखना है, आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले डायग्राम बनाना है। ओके, इस टाइप से डायग्राम बनाना है। ओके, ये आप लोगों का फंक्शन है। फंक्शन यहाँ पे अगर जीरो से लेकर पाई तक ले रहे हैं फंक्शन, तो आप लोगों का उसका जो फंक्शन का वैल्यू है वो ए है, और नीचे का ले रहे हैं मतलब माइनस पाई से जीरो ले रहे हैं ना, तो आप लोग का फंक्शन का वैल्यू माइनस ए है। तो हम लोग क्या करेंगे, लेट ये डायग्राम बनाना होगा एग्जाम में आप लोग को। Okay, let f x be the function representing square और रेक्टेंगुलर वेव। हम लोग एफ एक्स एक फंक्शन मान लिए जो कि हम लोग को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, स्क्वायर और रेक्टेंगुलर वेव। हम लोग का एफ एक्स जो फंक्शन है वो किस प्र-, किस प्रकार है, हम लोगों का फंक्शन ए है जब हम लोग लिमिट ले रहे हैं जीरो से पाई, और फंक्शन माइनस ए है जब हम लोग लिमिट ले रहे हैं माइनस पाई से जीरो। तो general Fourier series for f x can be represented है। मैं आप लोगों को अभी मतलब कि फार्मूला बता दी हुई, ओके, ये एक्स में है, ओमेगा टी के जगह पे एक्स लिखा गया हुआ है और कुछ नहीं है। तो हम लोगों का Fourier क्या था, Fourier theorem f x equal to a naught plus n equal to one से infinity a n cos n x और plus b n n n x. Okay, यहाँ पे भी summation of n equal to one से इन्फिनिटी रख सकते हैं। ओके, एक साथ ही इसको रख लिया गया हुआ है। ओके, तो ये हम लोगों का क्या है, ये हम लोगों का है Fourier theorem. अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को अगर इसको क्या करना है, स्क्वायर वे में रिप्रेजेंट करना है, तो हम लोग को a naught a n b n निकालना होगा इस स्क्वायर फंक्शन के लिए, और निकाल के रख देंगे और हम लोगों का आंसर आ जाएगा, ज़्यादा कुछ नहीं है। ओके, तो ए नॉट का जो फॉर्मूला होता है वो हम लोगों का क्या होता है, one by two pi. Okay, a naught का फॉर्मूला क्या होता है, one by two pi minus pi से pi f x d x. ये हम लोग का क्या होता है, ए नॉट का फॉर्मूला। तो यहाँ पे one by two pi, okay, तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको लिमिट को ब्रेक करेंगे। आप सभी को पता होगा लिमिट को ब्रेक कैसे करते हैं। माइनस पाई से लेकर पाई तक तो हम लोगों को यहाँ पे हम लोग का जो फंक्शन दिया दे रहा है वो तो पाई पे जो है वो फंक्शन ब्रेक कर रहा है ना, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, माइनस पाई से जीरो तक एक पहले करेंगे और फिर जीरो से लेकर पाई तक करेंगे। लिमिट को, लिमिट को ब्रेक करते हैं या फिर इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो माइनस पाई से जीरो करेंगे एफ एक्स और जीरो से पाई करेंगे एफ एक्स। ओके, जब हम लोग माइनस पाई से जीरो लेते हैं तो हम लोग का फंक्शन माइनस ए है, और जब जीरो से पाई लेते हैं तो हम लोग का फंक्शन जो दिया हुआ है वो हम लोगों का ए दिया हुआ है। आप लोग इसको याद रखिएगा, ए नॉट का फॉर्मूला होता है one by two pi integration of minus pi से pi f x d x. Okay, ये याद रखिएगा, और बस इसको अलग अलग लिमिट मतलब कि इंटीग्रेट करना है। ओके, अब क्या करना है, हम लोग इस टाइप से ए नॉट का वैल्यू निकाल लेंगे, तो ए नॉट का वैल्यू जो है वो हम लोगों का जीरो निकल के आएगा। Okay, minus a minus a common ले लिए, डी एक्स का इंटीग्रेशन किए तो हम लोग का एक्स आया, ये जीरो से माइनस पाई है, इसका एक्स आया, फिर लिमिट रख दिए। इंटीग्रेशन करना तो I think आता होगा, अगर इंटीग्रेशन करना नहीं आता है तो मैं थोड़ा सा बता देती हूँ।
इंटीग्रेशन जो होता है वो एक्स के पावर एन होता है, इसका इंटीग्रेशन होता है एक्स के power n plus one divided by n plus one. अगर लिमिट में है इंटीग्रेशन जीरो से लेके एक तक है तो हम लोग ऐसे करते हैं और ये जीरो से वन पहले वन इसमें रख देते हैं पूरे इक्वेशन में, फिर माइनस जीरो रख देते हैं इस पूरे इक्वेशन में। इस टाइप से हम लोग इंटीग्रेट करते हैं और हम लोग बस इंटीग्रेशन किए तो हम लोग का ए नॉट का वैल्यू जो है वो हम लोग का जीरो निकल के आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, ए एन का जो जनरल फार्मूला है उसको लेंगे। ए एन का जनरल फार्मूला क्या है, one by pi minus pi से pi f x cos n x. अब हम लोग वही करेंगे, इसको ब्रेक करेंगे, माइनस पाई से जीरो कर लेंगे, फिर जीरो से पाई कर लेंगे, ओके। और दोनों तरफ हम लोग उसके बाद जो हम लोग को माइनस पाई से जीरो लेंगे तो एफ एक्स का वैल्यू माइनस ए है और जीरो से पाई तक लेंगे तो एफ एक्स का वैल्यू ए है। तो हम लोग यहाँ से जो है ए एन का वैल्यू निकाल के ले आएंगे। तो जब हम लोग इस पूरे को सॉल्व कर लेंगे तो हम लोगों का ए एन का वैल्यू क्या निकल के आएगा वो देखिए। ए एन का वैल्यू जो है हम लोग पूरे को सॉल्व करेंगे तो ए एन का वैल्यू भी हम लोगों को जीरो निकल के ही आएगा, ओके। पूरा सॉल्व करना है अच्छे तरीके से, सारी सभी वैल्यूज रख के खुद से सॉल्व करना है और आप लोगों को समझ में नहीं आएगा तो आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा आके, ओके। तो हम लोग का ये क्या आ जाएगा, इक्वेशन थ्री आ जाएगा। उसके बाद हम लोग का क्या है, बी एन जो है, बी एन का फॉर्मूला होता है one by pi minus pi से माइनस पाई से pi f x sine n x d x, okay. तो हम लोग क्या करेंगे, वन बाई पाई, इसको तो कांस्टेंट है, इसको बाहर निकालिए, फिर माइनस पाई से जीरो और जीरो से पाई तक इसको इंटीग्रेट कर देंगे। तो हम लोग जब इसको इंटीग्रेट करते हैं तो हम लोग का क्या वैल्यू निकल के आता है ये देखिए। तो हम लोग जो इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं ना, इसको शांति से इंटीग्रेट करना है, खुद से करना है और इंटीग्रेट करने के बाद लिमिट डालना है, ऊपर वाला लिमिट डाल देना है, फिर माइनस नीचे वाला लिमिट। और हम लोग जब इसको सॉल्व करते हैं तो हम लोगों का जो वैल्यू निकल के आता है वो हम लोगों का बी एन का वैल्यू आता है। अगर हम लोग एन का इवन वैल्यू लेते हैं, ओके, एन का इवन वैल्यू लेते हैं तो इसका वैल्यू जीरो आ जाता है। अगर एन का ऑड वैल्यू लेते हैं ना तो हम लोगों का इसका बी एन का वैल्यू निकल के आता है four a upon n pi, okay. तो हम लोग का ये जो कांस्टेंट का वैल्यू है बी एन, वो का उसका वैल्यू निकल के आता है four a upon n pi. तो इस प्रकार से हम लोग a n, a naught, a n, b n निकाल लिए, वो हम लोग इक्वेशन में डाल देंगे और हम लोगों का आंसर निकल के आ जाएगा, ओके। बी एन का वैल्यू है ऑड वैल्यू के लिए आएगा four a upon n pi और इवन वैल्यू के लिए जीरो आएगा। अब हम लोग टू थ्री फोर का इक्वेशन यूज करेंगे इक्वेशन वन में और इक्वेशन वन में रख देंगे तो हम लोगों का जो एफ एक्स का वैल्यू आएगा वो four a upon n pi sine n x आएगा, ओके। और एन का जो वैल्यू होगा वो हम लोग का वन थ्री फाइव होगा, ओके। तो वन थ्री फाइव को हम लोग एक्सपेंड करके भी लिख सकते हैं f x equal to four a pi, तो कांस्टेंट है, okay, four a upon pi. और एन के जगह पे हम लोग ऑड रखना है तो एन के जगह पे वन रखे, फिर एन के जगह पे थ्री, एन के जगह पे फाइव, इस तरीके से रख के हम लोग स्क्वायर वेव के लिए जो फंक था ना Fourier फार्मूला उसको हम लोग डिराइव कर चुके हैं, ओके। चलिए अब मैं आप लोगों को क्वेश्चन बैंक में दिखा देती हूँ कैसे इसका क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ओके।
चलिए देखिए ये हम लोगों का है, किसका है, physics honours का। physics honours में क्वेश्चन दिख रहा होगा ग्रुप सी में, state and explain Fourier formula, give one of its application. तो यही आप लोग रेक्टेंगुलर और स्क्वायर वेव का ही एप्लीकेशन दे दीजिएगा। ये क्वेश्चन आप लोगों का physics honours वालों के लिए। अब चलिए फिजिक्स सब्सिडरी वाले में भी देखते हैं। आप लोग के सामने ही देख रहे हैं, कहीं अलग जाके मैं देख नहीं रही हूँ या फिर ऐसा नहीं मैं कोई और बुक में दिखा दे रही हूँ। ये इंपॉर्टेंट था इसलिए मैं बताई। और आप लोग ये सभी क्वेश्चन जो भी आप लोग के क्वेश्चन बैंक में है सभी बना लीजिएगा, क्योंकि मैंने सारे कंसेप्ट को समझा दिया है। ओके, अब हम लोग को देखना है फिजिक्स सब्सिडरी है। ओके, तो चलिए देखिए यहाँ पे state and explain Fourier theorem, how this is applied for analysis of rectangular wave. तो हम लोग जो अभी एग्जाम्पल किए हैं ये रेक्टेंगुलर वेव पे ही अप्लाई किए हैं, कहीं और नहीं किए हैं। रेक्टेंगुलर वेव पे करने का यही मतलब था क्योंकि यही इसी पर एग्जाम में हर साल क्वेश्चन आते ही रहते हैं। ओके, अब तो देखिए एक मैं 2019 में ही 2019 में ही physics honours में भी दिखाई, फिजिक्स सब्सिडरी में ही दिखाई। तो अब ज़्यादा दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे आप लोग खुद देख लीजिएगा, आप लोग के पास भी क्वेश्चन बैंक होगा। Fourier theorem और Fourier फार्मूला जो है, और ये इसका एक एप्लीकेशन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो I think आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा और आपके एग्जाम में ये वीडियो हेल्पफुल भी होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, किसी भी ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट ले लेंगे, state and proof cardinal theorem कोई भी ले लेंगे और हम लोग उसको प्रूफ करेंगे और अच्छे तरीके से समझेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।